मेरा नाम कृति है और मैं एक छोटे से गांव से हूँ। आज जिस घटना के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ, ये घटना मेरे भाई रजत के साथ हुई थी। रजत भी हमारे साथ गांव में ही रहता था, पर जैसे ही वो थोड़ा बड़ा हुआ, वो पैसे कमाने के लिए दिल्ली शहर चला गया था। वहाँ पर जाकर उसे बहुत जल्दी ही कामयाबी मिल गई थी। उसे थोड़े ही दिनों में बहुत अच्छी सी जॉब मिल गई थी। वहीं दूसरी तरफ गांव में मैं और मेरे मम्मी पापा, हम लोग गरीब ही थे, अपनी खेती बाड़ी कर कर ही गुजारा किया करते थे। पर रजत शहर से हमारे लिए पैसे भेजता रहता था। वहाँ जाते ही रजत को एक बुरी आदत लग गई थी और वो थी सिगरेट पीने की। वहाँ पर जॉब का स्ट्रेस, घर वालों की गरीबी दूर करना, इस वजह से रजत बहुत ज़्यादा ही प्रेशराइज्ड रहता था और इसी सब की वजह से उसने सिगरेट पीना शुरू कर दिया था। सिगरेट पीते पीते अब उसे कई साल होने आ गए थे और वो ये जानता था कि जितना सिगरेट वो पी रहा है, आगे जाकर ये चीज़ उसे बहुत परेशान करने वाली है। और वो कॉलेज के समय से ही सिगरेट को छोड़ना चाहता था, पर चाह कर भी वो ऐसा कर नहीं पा रहा था। वो सिगरेट की लत मानो जैसे उसकी रूह से ही चिपक गई हो। उसके आसपास के दोस्त भी ऐसे नहीं थे जो उसे सही रास्ते पर ला सके और उसकी ये सारी गंदी आदतों को दूर कर सके। इस वजह से ये भी एक रीज़न था कि वो अपनी सिगरेट नहीं छोड़ पा रहा था। कि ऐसे ही एक दिन उसके सीने में बहुत तेज़ दर्द होने लग गया, ऐसा दर्द जो उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। रजत समझ गया था कि उसे ये दर्द शायद सिगरेट पीने की वजह से ही हो रहा है। उसे ये मालूम था कि उसकी ये आदत उसे इस मोड़ पर ले आएगी, पर उसे ये नहीं मालूम था कि उसकी ये गंदी आदत उसे इतना जल्दी इस बीमारी की तरफ ले आएगी। क्योंकि ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो बहुत लंबे समय तक सिगरेट पीते हैं और उन्हें कुछ नहीं होता, या फिर आखिरी के समय में उन्हें तकलीफ़ होती है। और रजत ने यही सोचा था कि उसके पास बहुत समय है और वो अपनी इस आदत को छोड़ देगा।
पर जैसे ही उसका दर्द सब्र से बाहर होने लगा तब उसे डॉक्टर के पास जाना ही पड़ा, जहाँ पर डॉक्टर ने उसके कई टेस्ट किए और बहुत ही मायूसी सा चेहरा लेकर वो रजत के पास आए। रजत एक पल जानना भी चाहता था कि आखिर उसे क्या हुआ है और एक पल वो नहीं भी जानना चाहता था। डॉक्टर ने रजत को बताया कि उसे फर्स्ट स्टेज कैंसर है। ये सुनते ही रजत पूरी तरीके से टूट गया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या करेगा। पर तभी डॉक्टर ने कहा कि ये फर्स्ट स्टेज है और ये बहुत जल्दी ही इसका इलाज भी है और ये बहुत जल्दी ही ठीक भी हो जाता है। ये सुनते ही रजत बहुत खुश हो गया कि आखिर अब कैंसर के भी इलाज यहाँ देश में है। पर जैसे ही डॉक्टर ने इलाज की रकम रजत को बताई तब उसकी हंसी ज़्यादा वक्त तक उसके चेहरे पर नहीं रही। डॉक्टर ने बताया कि उसे करीब 20 से 30 लाख रुपए की ज़रूरत है और जैसे ही इलाज शुरू हो जाएगा उसके 6 महीने के बाद ही उसका कैंसर भी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ रजत के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे। जैसे तैसे पैसे जमा करके उसने दिल्ली जैसे शहर में अपने लिए एक छोटा सा घर बनाया था और बाकी बचे पैसे वो गांव में भेज दिया करता था। उसके पास अपने इलाज के लिए इतने पैसे बिल्कुल भी नहीं थे। वो डॉक्टर के पास से वापस घर तो आ गया, पर वही मायूसियत भरा चेहरा लेकर वो अपने घर पर बैठा रहता था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो आगे क्या करे। उसकी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है। वो आखिर अपने घर वालों से भी मदद नहीं मांग सकता था। उसके घर वाले तो पहले से ही गरीब थे। उसने जैसे तैसे करके 1 लाख रुपए का इंतज़ाम किया था, पर उन 1 लाख से उसका कोई इलाज नहीं होने वाला था। उसने बहुत जगह हाथ पैर पटक कर पैसे मांगने की कोशिश की। लोगों से कहा कि वो कोई भी काम करेगा, बस उसे पैसों की ज़रूरत है, पर किसी ने भी उसकी मदद नहीं की। यहाँ तक कि उसके दोस्तों ने उसे बहुत ज़्यादा बचकानी और बहुत ही ख़राब सलाहें भी दी। उसके दोस्तों ने कहा कि तुम बैंक लूट लो, तो किसी ने कहा कि कब्रिस्तान के पास एक तांत्रिक रहता है, मैंने सुना है कि वो कैंसर को ठीक कर देता है, तुम उसके पास जाकर अपना इलाज करवा लो। जब रजत ने अपने दोस्तों को ये सारी बातें कहते हुए सुना तब वो समझ गया था कि कोई भी उसकी इस तकलीफ़ को सीरियसली नहीं ले रहा है और वो बिल्कुल अकेला है। जैसे तैसे उसने उसी दर्द के साथ एक हफ्ता निकाल लिया था और इस हफ्ते के बीच उसे डॉक्टर के कई फ़ोन आते थे, जिसमें वो कहता था कि हमें इलाज जल्दी शुरू करना होगा, वरना आगे जाकर कैंसर को क्योर करना मुश्किल हो जाएगा। इन 10 दिनों के बीच ही रजत ने नोटिस किया कि करीब 2 से 3 लोग रजत को एक ही बात कह चुके हैं, और वो ये कि कब्रिस्तान में एक तांत्रिक रहता है जो कैंसर ठीक कर सकता है। रजत के पास अब कोई चारा नहीं था। उसने सोचा कि पैसे तो है नहीं और मौत तो ऐसे ही आनी है, तो क्यों ना आखिर उस तांत्रिक से मिलकर ही देख लिया जाए, क्या पता वो मेरा कैंसर ठीक ही कर दे। बस यही सोचकर रजत उस तांत्रिक को ढूंढते हुए उस कब्रिस्तान में चला गया, जहां पर उसे पता चला कि अब वो कब्रिस्तान में नहीं, शमशान में रहता है। रजत उसके बाद उसे ढूंढते हुए शमशान की तरफ भी चला गया, जहां पर लोगों ने उसे ये भी बताया था कि वो तांत्रिक बहुत नींद लेता है और जब भी वो उठेगा तो मुझसे अपनी बात कह देना। यही सोचकर रजत उस तांत्रिक को ढूंढने लगा, जहां पर उसे वो तांत्रिक दिखाई दिया, पर वो सो रहा था। रजत ने सोचा, मैं यहीं बैठकर उसके उठने का इंतज़ार कर लेता हूँ। ऐसे ही दोपहर से शाम हो गई थी और करीब 4 घंटे बीत गए थे, पर वो तांत्रिक नहीं उठा। रजत वहाँ पर करीब 1-2 घंटे और रुका, तब भी उसने देखा कि वो तांत्रिक नहीं उठा। यही सोचकर फिर रजत वहाँ से चला गया और अगले दिन और उसके बाद के 3-4 दिन रजत आ आकर उस तांत्रिक को देखता था, लेकिन वो तांत्रिक उसे हर जगह कहीं ना कहीं सोता हुआ ही नज़र आता था कि वो एक दिन उसे वो तांत्रिक नज़र आया। वो तांत्रिक राख में हड्डियाँ ढूंढ रहा था। ये देखकर रजत थोड़ा सा सहम गया और वो उसके पास गया। तब तांत्रिक ने उससे सिर्फ एक ही बात पूछी, क्या चाहते हो तुम? तब रजत ने कहा कि सब कहते हैं आप कैंसर ठीक कर देते हैं, तो क्या आप मेरा कैंसर भी ठीक कर देंगे? ये सुनते ही उसने कहा कि कैंसर तो बहुत छोटी सी चीज़ है जो मैं यूं ही ठीक कर दूंगा, पर उसके बजाय मुझे क्या मिलेगा? तब रजत ने कहा कि उसके पास जैसे तैसे करके उसके इलाज के लिए 3 लाख रुपए जमा हुए थे, वो 3 लाख रुपए आप ले लेना। ये सुनते ही तांत्रिक ने कहा कि मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, पैसे तो मेरे किसी काम की नहीं, मुझे कुछ ऐसी चीज़ चाहिए जिसका कोई अंत ना हो, जिसे मिटाना बहुत मुश्किल हो, जो कभी भी ख़त्म नहीं होता। आखिर तांत्रिक किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, ये जानने के लिए देखिए इस स्टोरी का दूसरा पार्ट।